हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स की जो लेंथ है काफ़ी अच्छी है और साथ ही साथ जो हथेली है इनकी रेक्टेंगुलर शेप में है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। जो इनकी हथेली की शेप बन रही है यहाँ पर वो प्रॉपरली रेक्टेंगुलर बन रही है। कुछ इस तरह की शेप हथेली की एक रेक्टेंगल क्रिएट कर रही है, जो काफ़ी एनालिटिक पर्सनैलिटी इनकी रहने वाली है। फिंगर्स का साइज़ काफ़ी अच्छी लंबाई में है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इस चीज़ को और भी स्ट्रॉन्ग करता है कि काफ़ी एनालिटिक पर्सनालिटी इनकी रहने वाली है। यहाँ पर हम देख सकते हैं जो फिंगर्स की लेंथ है काफ़ी अच्छी और काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेंथ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लेंथ जो है फिंगर्स की, जो हम मिडल फिंगर से हमेशा चेक करते हैं, काफ़ी अच्छी लेंथ में फिंगर्स। एनालिटिक पर्सनालिटी होने के साथ साथ यहाँ पर पर्टिकुलर फिंगर्स के हम लेंथ चेक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप जो इनकी अपोलो फिंगर है और जो इनकी फिंगर है बृहस्पति, दोनों लगभग इक्वल साइज में दिखाई दे रही हैं, जिसकी वजह से दोनों तरह की क्वालिटीज़ रहेंगी। काफ़ी अच्छी क्वालिटीज़ इनके अंदर आर्टिस्टिक रहने वाली हैं और काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज़ रहेंगी। और जो इनकी शनि की फिंगर है इसकी लेंथ स्ट्रांग होने की वजह से काफ़ी मेहनती नेचर भी मैं इनके देख पा रहा हूँ। और मरकरी फिंगर की अगर बात की जाए तो मरकरी फिंगर यहाँ पर अपोलो के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँचती हुई दिखाई दे रही है। काफ़ी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को शो करती है और यहाँ पर थोड़ा सा लो सेट है जो कि नॉर्मल है। यहाँ पर कुछ इस तरह की जो पोजीशन बन रही है माउंट्स की, कोई भी माउंट ज़्यादा लो सेट नहीं है और काफ़ी अच्छी स्पेस सारे माउंट्स को यहाँ पर हथेली में प्रोवाइड हो रही है। तो आ, सारे माउंट यहाँ पर अच्छे रिजल्ट देने वाले दिखाई दे रहे हैं। थोड़ी शाइनेस रह सकती है हल्का लो सेट होने की वजह से, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पर इनके काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहे हैं। अगर फिंगर्स के ऊपर हम खड़ी लाइनों को चेक करें तो यहाँ पर काफ़ी सारी खड़ी रेखाएं आपको इस तरह की जो आड़ी रेखाएं, खड़ी रेखाएं, सीधी रेखाएं होती हैं नज़र आएंगी, जो इनको काफ़ी फ्रेंडली नेचर का भी बनाती हैं। आगे देखते हैं यहाँ पर माउंट्स को, तो वन बाई वन सारे माउंट्स को चेक करते हैं, थोड़ा क्लोजअप लेकर देखते हैं उनसे हमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो सबसे पहले तो बृहस्पति माउंट की बात करें तो यहाँ पर दीक्षा रेखा जैसी एक लाइन मुझे नज़र आ रही है।
कुछ इस तरह की लाइन। यह लाइन व्यक्ति को बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल बनाती है। वैसे सिंपथी की लाइंस इनको हम कहते हैं, लेकिन अगर कंप्लीट लाइन हो तो गुरु वलय जैसे इफेक्ट देती है। जैसे यहाँ पर कंप्लीट होती नज़र आ रही है तो काफ़ी स्पिरिचुअलिटी रहती है मन में और व्यक्ति धर्म कर्म के दान के कार्य भी खूब करता है। और यहाँ इसकी वजह से थोड़ी सी डिटैचमेंट भी हो सकती है फैमिली से, वैराग्य और संन्यास जैसी भावनाएं भी माइंड में आ सकती हैं। तो यहाँ पर हमने देखा, और जो इनके हाथ पे खड़ी रेखा है जो इनको बहुत तरक्की दिलवाएगी, कुछ इस तरह की खड़ी रेखा का यहाँ पर होना बहुत ही बेनिफिशियल है इनके लिए। लाइफ में काफ़ी प्रोग्रेस रहेगी। और जिस तरह से साइज़ है माउंट्स का, तो यहाँ पर जो इनका बृहस्पति है काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है, काफ़ी नॉलेजेबल पर्सनैलिटी रहेगी, काफ़ी लाइफ में प्रोग्रेस है। अच्छी प्रोग्रेस के साथ साथ हर तरह की सुख सुविधाएं भी बृहस्पति जी के कारण व्यक्ति को सहज ही मिल जाती हैं। तो आगे देख रहे हैं यहाँ पर शनि माउंट को, शनि माउंट यहाँ पर हल्का सा दबा हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन शनि की लाइन को देखा जाए तो बहुत ही अच्छी और स्ट्रॉन्ग सैटर्न लाइन है जो लाइफ में हर तरह की कंफर्ट्स देती है और स्टेबिलिटी रहती है। इस तरह की लाइन होने की वजह से लाइफ में पैसे की कमी कभी नहीं आती, इस तरह की स्ट्रॉन्ग लाइन होने की वजह से। तो यहाँ पर सैटर्न लाइन बहुत स्ट्रॉन्ग है। सूर्य माउंट को देखा जाए तो सूर्य माउंट के ऊपर भी एक स्ट्रॉन्ग लाइन मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, कुछ इस तरह की लाइन जो यहाँ पर थोड़ी वीक है, जो शो करती है ओल्ड एज से इनको काफ़ी ज़्यादा अच्छी एक नेम एंड फेम मिलने के चांसेस को यहाँ पर ये ब्राइट कर रही है। लेकिन यहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग लाइन है वो ओल्ड एज से ही इफेक्टिव होती नजर आ रही है। तो लगभग यहाँ पर 58 और 60 के आसपास की एज से यह लाइन बहुत स्ट्रांग हो रही है। तो इस एज में इनको बहुत ही बेनिफिट्स मिलेंगे, काफ़ी नेम एंड फेम इनका जो होने वाला है इस लाइन की वजह से। थोड़ा सूर्य वीक है जो आईसाइट की प्रॉब्लम इनको दे सकता है। आगे देखते हैं यहाँ पर इनका जो हल्का सा यहाँ पर एक कट बन रहा है जिसको हम पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस कहते हैं। बहुत ज़्यादा साइज़ का तो नहीं है, लेकिन कुछ हद तक यहाँ पर पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस के चिन्ह बन रहे हैं। थोड़ी सी इमोशनल पर्सनैलिटी जिसकी वजह से रहेगी, इमोशंस ज़्यादा इसकी वजह से रहते हैं ना, मूड स्विंग्स जैसी दिक्कत भी व्यक्ति को मिलती है अगर कुछ इस ऐसा गर्डल ऑफ वीनस का पार्शियल जो फॉर्मेशन है हाथ में दिखाई दे। तो आगे बढ़ते हैं, सूर्य माउंट के बाद मरकरी माउंट की बात करते हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं मरकरी माउंट इनका काफ़ी सीधी खड़ी रेखाओं के साथ है और लूप ऑफ ह्यूमर यहाँ पर काफ़ी क्लियर मुझे बनता हुआ नजर आ रहा है, जो मरकरी और अपोलो माउंट के बीच में बनता है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा सबसे पहले।
यहाँ पर जो घुमावदार लाइनें हैं, जो कुछ इस तरह की बारीक फिंगरप्रिंट वाली जो फॉर्मेशंस होती हैं, कुछ ऐसी फॉर्मेशंस जो ऐसे घूमती हैं, इनको हम लूप ऑफ ह्यूमर कहते हैं। और इस लूप ऑफ ह्यूमर की वजह से व्यक्ति का स्वभाव जो है हंसमुख रहता है, ह्यूमरस रहता है और ऐसा व्यक्ति खुद भी हंसते रहना पसंद करता है और औरों को भी हंसाते रहना ऐसे व्यक्ति की नेचर होती है। और उसके अलावा यहाँ पर खड़ी रेखाएं का होना, इस तरह की रेखाएं जो नज़र आ रही हैं काफ़ी सारी, इनको हम हीलिंग लाइंस भी कहते हैं। काफ़ी नॉलेजेबल पर्सनालिटीज़ होती हैं जिनके हाथ पर ऐसी लाइंस हों। जो मरकरी है काफ़ी अच्छी नॉलेज और विजडम देता है, इसकी वजह से व्यक्ति के अंदर हीलिंग कैपेसिटीज़ भी रहती हैं, दूसरों को दुख दूर करने की कैपेसिटीज़ रहती हैं और अपनी बातों से या अपनी काउंसलिंग से दूसरों के दुख दूर करने की क्षमता व्यक्ति के अंदर भरपूर रहती है। और यहाँ पर यह जो सीधी खड़ी रेखाएं हैं व्यक्ति को अच्छे बिजनेस कम्युनिकेशंस भी देती हैं, बिजनेस के करने की जो समझ है उसको भी बढ़ाती हैं। तो ऐसे लोग बिजनेस में भी बहुत अच्छी तरक्की कर पाते हैं जिनके हाथ पर कुछ ऐसी खड़ी रेखाएं हों। यहाँ तक हमने माउंट्स को चेक किया, आगे मेजर लाइंस को चेक करते हैं। मेजर लाइंस इनके बारे में क्या-क्या बताती हैं और उसके बाद आगे बढ़ेंगे वीनस और जो मून माउंट है उसको भी हम चेक करेंगे। <clears throat> तो सबसे पहले तो यहाँ पर काफ़ी क्लियर एम का साइन इनके हाथ में बन रहा है मेजर लाइंस की फॉर्मेशन से, जो एक बहुत अच्छा योग है जिसको हम बहुत लकी मानते हैं। कुछ इस तरह का क्लियर एम का चिन्ह बनना इनके हाथ में बहुत ही स्ट्रांग चिन्ह है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर बहुत स्ट्रांग इनके हाथ में मनी ट्रायंगल बन रहा है, जो एक बहुत अच्छा शुभ चिन्ह माना जाता है, ख़ास तौर पर फाइनेंसिस के मामले में। तो यहाँ पर दो चीज़ें हमने स्ट्रॉन्ग इनके हाथ में देखी, एक अच्छा एम का निशान और एक यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग मनी ट्रायंगल जो यहाँ पर इनकी फेट लाइन, मरकरी लाइन और जो माइंड की लाइन है उससे बन रहा है। तो अच्छा मनी ट्रायंगल का होना यहाँ पर इनको काफ़ी अच्छे जो फाइनेंसिस देगा, बहुत सारा पैसा यह अपने पास इकट्ठा कर पाएंगे, एक्यूमुलेट कर पाएंगे, जो एक बहुत ही लकी चिन्ह है। आगे बढ़ते हैं हार्ट लाइन की तरफ। हार्ट लाइन आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ ब्रांचेज हार्ट लाइन की नीचे की तरफ मुड़ती हुई, जो इनको काफ़ी सारे लाइफ में इमोशनल सेटबैक्स दे सकती हैं, जिसकी वजह से काफ़ी इनकी पर्सनालिटी इमोशनल रहने वाली है रिलेशनशिप के मामले में। लेकिन थोड़ी सी लाइंस ऊपर की तरफ उठती हुई जो नेचर को काफ़ी रोमांटिक और फ्लर्टी भी बनाती हैं। और सीधी लाइन का होना यहाँ पर बिल्कुल इस तरह की हार्ट की लाइन सीधी होना व्यक्ति को बहुत ज़्यादा इमोशंस नहीं देता, लेकिन गर्डल ऑफ वीनस होना और नीचे की तरफ लाइंस का होना इमोशंस को बढ़ा देता है। तो यहाँ पर काफ़ी प्रैक्टिकलिटी भी इनके अंदर रहेगी, लेकिन थोड़ी सी इमोशंस भी इनके अंदर रहने वाले हैं। ओवरऑल हार्ट की लाइन में कोई भी मेजर फ्ला नहीं है तो कोई भी मेजर दिक्कत इनको नहीं होनी चाहिए, खासतौर पर हार्ट से संबंधित। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी लाइन है जो माइंड की, वो इनके बारे में क्या बता रही है। तो यहाँ पर माइंड की लाइन को मैं थोड़ा सा झुका हुआ देख पा रहा हूँ नीचे की तरफ, जैसे कि आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। जो इनकी माइंड की लाइन है आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ से शुरुआत होती है, जो शुरुआत है माइंड की लाइन की वह मुझे बृहस्पति से होती नज़र आ रही है और काफ़ी एम्बिशियस पर्सनैलिटी रहेगी। और मिडिल एज तक की जो इनकी लाइफ है वो काफ़ी प्रैक्टिकल है, लेकिन उसके बाद इमेजिनेशंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं, सोच जो है ज़्यादा बढ़ रही है। तो इनको चांदी पहननी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि माइंड स्ट्रांग हो। यहाँ पर काल्पनिकता और डे ड्रीमिंग थोड़ी सी ज़्यादा होती हुई नज़र आ रही है और ऐसे व्यक्ति राइटर भी बन सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर कल्पना शक्ति बहुत ज़्यादा हो जाती है। जिनकी लाइन डिक्लाइन होकर मून माउंट की तरफ पहुंच जाती है तो ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा कल्पनाएं करते हैं। अगर चाहें तो फिक्शन स्टोरीज लिख सकते हैं, कुछ ना किसी तरह की राइटिंग्स कर सकते हैं, जो इनके लिए एक अच्छी चीज़ साबित हो सकती है। लेकिन अदरवाइज़ यह जो झुकाव है माइंड की लाइन का, ये बहुत अच्छा नहीं माना जाता। इसकी वजह से मेंटल टेंशन होने के चांसेस रहते हैं और डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम होने के भी की भी संभावना रहती है। तो यहाँ पर हमने देखा माइंड काफ़ी शार्प है, लेकिन डिक्लाइनिंग लाइन है और जो इनकी फेट लाइन है बहुत स्ट्रांग है। जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, फेट की लाइन इनकी बिल्कुल कंप्लीट है, जो बेस से शुरू होकर और ऊपर तक पहुँचती हुई, जिसकी वजह से धन का अभाव इनको लाइफ में कभी भी नहीं होगा। धन इनके पास बहुत रहने वाला है। इस साइज़ की फेट की लाइन का होना लाइफ में कंफर्ट्स देता है और खूब सारा पैसा भी व्यक्ति को मिलता है। और दूसरी चीज़ हमने मनी ट्रायंगल तो चेक कर ही चुके हैं। तो आगे बढ़ते हैं लाइफ लाइन की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइफ लाइन यहाँ पर काफ़ी लंबी है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग लाइफ लाइन है और लगभग 90 के आसपास की एज को जो एंजॉय कर पाएंगे। वीनस माउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन वरी लाइंस वीनस माउंट के बहुत सारी हैं जो इनको चिंताएं देती रहेंगी। बहुत सारी अननेसेसरी वरीज इनको रह सकती हैं, लेकिन ज़्यादा वरी करने की इनको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सिर्फ एक ही लाइन है जो इनकी लाइफ लाइन को काट रही है, अदरवाइज बाकी की वरी लाइंस इनको डिस्टर्ब नहीं कर रही। तो वीनस की तरफ से हर तरह की लग्जरीज इनको मिलने वाली हैं लाइफ में। और कुछ लाइंस जो यहाँ पर काटती हुई दिखाई दे रही हैं, यह इनकी स्ट्रेस लाइंस हैं जो जिनकी वजह से इनको स्ट्रेस लाइफ में दो तीन बार काफ़ी स्ट्रेस मिला। और यहाँ पर भी जो आगे की एज में दिखाई दे रहा है, यह फिफ्टी और फिफ्टी फाइव के बीच में भी कुछ स्ट्रेस मिलता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है। और यहाँ पर मून एरिया पर अगर देखें तो बहुत सारी लाइंस अपवर्ड और दोनों तरफ चलने वाली लाइंस दिखाई दे रही हैं। ट्रैवलिंग काफ़ी ज़्यादा इनकी लाइफ में रहने वाली है, बहुत ज़्यादा ट्रैवल इनको करना पड़ सकता है। और ओवरऑल काफ़ी अच्छा हैंड है, खासतौर पर फाइनेंशियली यहाँ पर बहुत ही अच्छे और स्ट्रॉन्ग चिन्ह हमें देखने को मिले। तो यह मेरा एनालिसिस है हैंड के बारे में। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।